नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ग्रीन राशन कार्डधारियों पर होगी कार्रवाई, डीलर की मनमानी पर करे कॉल। जिला आपूर्ति कार्यालय वैसे ग्रीन राशन कार्डधारियों को सख्त निर्देश दिया है जो अनाज का उठाव नहीं कर रहे हैं, ऐसे कार्डधारियों को राशन कार्ड रद्द करने का अल्टीमेटम दिया गया है। यही नहीं, जिनके द्वारा कार्यालय को धोखा देकर राशन कार्ड बनाया गया है, जिसे लेकर उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वहीं डीलर किसी ग्रीन कार्डधारी को अनाज देने से मना करते हैं तो कार्यालय के मोबाइल नंबर 9798189436 पर संबंधित डीलर को लेकर शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। रांची जिला में 43,000 ग्रीन राशन कार्डधारी हैं। इनमें से ऐसे हैं जो नियमित राशन का उठाव नहीं कर रहे। उल्लेखनीय है कि हाल में 20,000 से अधिक राशन कार्डधारी का कार्ड रद्द कर दिया जा चुका है। लाभुकों द्वारा नियमित राशन का उठाव करने का निर्देश दिया गया है। इसलिए आपूर्ति कार्यालय ने लाभुकों को निर्देश दिया है कि अगस्त माह का PMGKY खाद्यान्न उठाव अपने जन वितरण प्रणाली दुकानदार से अवश्य करा ले। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इसके असर से झारखंड में कई जगहों पर हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा होगी। साथ ही कुछ जगहों पर वज्रपात भी होने की संभावना है। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र ने शुक्रवार को यह जानकारी दी है। मौसम विभाग ने बताया है कि 18 सितंबर को बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनेगा, जिसके असर से कई जगहों पर बारिश होगी। मौसम केंद्र रांची के मुताबिक पिछले 24 घंटे के दौरान झारखंड में कई जगहों पर वर्षा हुई, कुछ जगहों पर भारी वर्षा भी हुई है। राज्यपाल के चुप्पी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं cm Hemant. झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कथित तौर पर अयोग्य करार देने की सिफारिश संबंधी चुनाव आयोग के पत्र को राज्यपाल द्वारा सार्वजनिक नहीं किए जाने के खिलाफ सीएम सोरेन दिल्ली में बड़े वकीलों के संपर्क में हैं। हेमंत सोरेन सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल से कानूनी परामर्श ले रहे हैं। इस सिलसिले में वे जल्द ही सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर सकते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन फिलहाल दिल्ली में हैं। गुरुवार को राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात के बाद अचानक दिल्ली जाने से राज्य में सियासी पारा चढ़ गया है। कहा तो ये जा रहा है कि वे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में विधि विशेषज्ञों से राय लेने दिल्ली गए हैं। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के सूत्र बता रहे हैं कि वे शुक्रवार को दिल्ली से रांची लौट जाएंगे और झामुमो की ओर से आधिकारिक तौर पर इसे निजी दौरा बताया जा रहा है।
शिक्षा मंत्री ने 2 माह पहले बनवा ली थी khatiyan 1932 की चादर। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि राज्य में स्थानीयता का आधार 1932 का खतियान होना तय था। Jharkhand मुक्ति मोर्चा अपना हर वादा पूरा करेगा। स्थानीय नीति को कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो गुरुवार को राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन से मिले। शिक्षा मंत्री ने बताया है कि उन्होंने गुरुजी को 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू होने पर उन्हें बधाई दी, उनसे आशीर्वाद लिया, उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। दिसोम गुरु को 1932 के खतियान को लेकर बनवाया गया शॉल भेंट किया गया। स्थानीयता से दूर होगी सभी पेच, विधानसभा में फाइनल होगा प्रारूप। Jharkhand सरकार ने स्थानीयता को 1932 के खतियान के आधार पर परिभाषित करने का फैसला लिया है। कैबिनेट ने स्थानीय निवासी की परिभाषा, पहचान और Jharkhand के स्थानीय व्यक्तियों के सामाजिक एवं अन्य लाभों के लिए विधेयक 2022 लाने का निर्णय लिया है। यह विधेयक विधानसभा में रखा जाएगा। 1932 के आधार पर स्थानीयता को लागू करने के मामले में कई सवाल भी उठ रहे हैं। राज्य के अलग अलग इलाकों में सर्वे का अलग अलग साल रहा है। कैबिनेट का निर्णय है कि जिन जगहों पर खतियान उपलब्ध या पढ़ने योग्य नहीं है, वहां ग्राम सभा को स्थानीयता तय करने का अधिकार होगा। राज्य के कई इलाकों में ग्राम सभा का गठन भी नहीं हुआ है। इस पूरे मामले का जवाब विधेयक में ही मिलना है। विधानसभा में पारित विधेयक को राज्य सरकार केंद्र सरकार को भेजकर इसे नौवीं सूची में शामिल करने की मांग करेगी। इससे यह मामला कानूनी उलझन में नहीं फंसेगा। राज्य सरकार द्वारा 1932 का कट ऑफ डेट रखने को लेकर सत्ता पक्ष के अंदर से ही सवाल उठ रहे हैं। रामगढ़ में हाथी की मौत, वन विभाग से पहले काट ले भागे दोनों दांत। Jharkhand के रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत बसंतपुर पंचायत के डुमरीडीह जंगल में हाथी की मौत हो गई। घटना की भनक जंगल में जानवर के लिए पाला लाने गए ग्रामीणों को लगी। लोगों ने इसकी जानकारी बसंतपुर के ग्रामीणों को दी। वन विभाग के अधिकारियों के मौके पर पहुंचने से पहले ही हाथी के दोनों दांत काटकर अपराधी ले भागे। ग्रामीणों ने घटना की जानकारी मुखिया सरिता देवी को दी। मुखिया ने घटना की जानकारी वन विभाग व स्थानीय पुलिस को दी। सूचना के बाद वन विभाग व पुलिस में हड़कंप मच गया है। Jharkhand बचाओ मोर्चा ने निकाला विजय जुलूस। Jharkhand सरकार द्वारा 1932 आधारित स्थानीय नीति को कैबिनेट से पारित कराने का जश्न दूसरे दिन शुक्रवार को भी शहर में मनाया गया। Jharkhand बचाओ मोर्चा ने अल्बर्ट एका चौक में विजय जुलूस निकाला। मोर्चा के सदस्यों ने कहा है कि अब पेशा कानून को लागू करवाने, CNT SPT act व वनाधिकार कानून को लागू करने के अलावा ट्राइबल एडवाइजरी कानून को पूर्ण रूप से लागू करने के लिए संघर्ष करने की जरूरत है। विजय जुलूस में लोग सरना झंडा सहित पारंपरिक वेशभूषा व पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ शामिल हुए थे।
देवघर में शीघ्र दर्शनम की सुविधा बंद, वीआईपी पूजा भी बंद। बाबा मंदिर प्रशासन की ओर से सावन और भादो मेला के बाद शीघ्र दर्शनम कूपन शुल्क को 500 रुपये से घटाकर 250 रुपये कर दिया जाता रहा है। भादो मेला की समाप्ति के बाद भी शुल्क में कमी नहीं होने पर पंडा धर्मरक्षिणी सभा ने शीघ्र दर्शनम सुविधा को शुक्रवार को बंद करा दिया। दिन में 11 बजे के बाद काउंटर बंद करा दिया गया। इससे पहले 210 लोगों ने इसका लाभ लिया था। सभा के महामंत्री कार्तिक नाथ ठाकुर का कहना है कि जब तक शुल्क कम नहीं किया जाता तब तक शीघ्र दर्शनम की सुविधा बंद रहेगी। Jharkhand में लव जिहाद और लैंड जिहाद की नई मुहिम चल रही। बीजेपी के फायर ब्रांड नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने धर्म परिवर्तन को लेकर कानून बनाने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि जातीय जनगणना में मुसलमानों को भी लाना चाहिए। मुस्लिम समाज के लोग फायदा उठाते हैं, इसलिए उन्हें भी जात की श्रेणी में शामिल करना चाहिए। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने लव जिहाद को लेकर कहा है कि इसे देश के सभी राज्यों में केवल हिंदुओं में नहीं बल्कि सभी गैर मुस्लिमों में समस्या के तौर पर देखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि केरल में जहां ईसाइयों की बड़ी आबादी है, वहां समुदाय के सदस्यों ने इस घटनाक्रम पर चिंता जताई है। भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच 9 अक्टूबर को रांची में मुकाबला। रांची के जेएससीए स्टेडियम में 9 अक्टूबर को एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट का जलवा देखने को मिलेगा। भारत दौरे पर दक्षिण अफ्रीका की टीम रांची के जेएससीए स्टेडियम में 9 अक्टूबर को सीरीज का दूसरा वनडे मैच खेलेगी। पहला वनडे मैच 6 अक्टूबर को लखनऊ में, जबकि सीरीज का तीसरा और आखिरी वनडे मैच 11 अक्टूबर को दिल्ली में खेला जाएगा। धनबाद में घर में घुसकर दुराचार की कोशिश, नाकाम रहने पर जलाने की धमकी। धनबाद के गोविंदपुर प्रखंड में बरियो पंचायत के एक टोला में रहने वाले युवक ने अपने गांव की ही किशोरियों से दुराचार की कोशिश की है। हालांकि किशोरी की छोटी बहन के जगने और शोर मचाने की वजह से आरोपित अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सका। इससे बौखलाकर उसने दोनों किशोरियों से मारपीट की, साथ ही धमकी दी कि घटना की जानकारी किसी को दी तो दोनों को पेट्रोल छिड़क कर जला देंगे। इस बीच घर के अन्य सदस्य जाग गए, इसके बाद वह भाग गया। आरोपित 30 वर्षीय युवक लखी रजवार शादीशुदा है। पुरानी पेंशन योजना बहाल होने से शिक्षक खुश। MNOPS के बैनर तले पुरानी पेंशन बहाल की खुशी में Jharkhand के गिरिडीह जिले के बगोदर के सरकारी शिक्षकों व अन्य विभागों के कर्मियों के द्वारा बगोदर हाई स्कूल में विधायक विनोद कुमार सिंह के प्रति आभार जताने के लिए समारोह का आयोजन किया गया। समारोह का आरंभ विद्यालय परिसर के मुख्य द्वार पर स्कूली छात्राओं के द्वारा झारखंडी नृत्य कर किया गया। महिला शिक्षिकाओं ने पुष्प वर्षा कर अभिनंदन भी किया। समारोह की शुरुआत विधायक विनोद कुमार सिंह ने दीपक प्रज्वलित कर की।
23 सितंबर को जसीडीह बेंगलुरु ट्रेन की मिलेगी सौगात। 23 सितंबर को जसीडीह बेंगलुरु नई ट्रेन का शुभारंभ होगा। रेलवे ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव दिल्ली से ऑनलाइन और गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे जसीडीह स्टेशन से जसीडीह बेंगलुरु साप्ताहिक ट्रेन को हरी झंडी दिखाएंगे। रेलवे ने उद्घाटन समारोह की तैयारी शुरू कर दी है। 22 सितंबर को ही जसीडीह बेंगलुरु नई ट्रेन सज धज कर जसीडीह स्टेशन पहुंच जाएगी। 23 सितंबर की सुबह में समारोह पूर्वक ट्रेन को हरी झंडी दिखाई जाएगी। रेलवे की समय सारणी के अनुसार यह साप्ताहिक ट्रेन जसीडीह से प्रत्येक शुक्रवार को सुबह 6:30 बजे खुलकर शनिवार को रात्रि 8:30 बजे बेंगलुरु पहुंचेगी। Jharkhand की स्थानीय नीति सिर्फ छलावा, नवीन जायसवाल। हटिया विधायक नवीन जायसवाल शुक्रवार को रातू में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान पत्रकार से बातचीत के दौरान 1932 पर आधारित स्थानीय नीति पर बात करते हुए कहा कि कैबिनेट की बैठक में Jharkhand सरकार ने जो 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति को पास किया है, मैं Jharkhand की जनभावना का सम्मान और समर्थन करता हूं। वर्तमान राज्य सरकार भले ही आज 1932 के खतियान आधारित स्थानीय नीति तैयार कर राज्य की जनता के बीच अपनी वाहवाही लूट रही है, लेकिन सच तो यह है कि 1932 के खतियान पर आधारित स्थानीय नीति लागू करने का प्रयास भाजपा ने राज्य गठन के साथ ही कर लिया था, लेकिन जब यह मामला Jharkhand उच्च न्यायालय में पहुंचा तो माननीय न्यायालय इसकी विसंगतियों को आधार बनाकर इस नीति को खारिज कर दिया था। Jharkhand की 5 जनजातीय भाषा विलुप्त होने की कगार पर। Jharkhand की 5 जनजातीय भाषाएं अब विलुप्त होने के कगार पर हैं। यदि सार्थक प्रयास नहीं किए गए तो बेशक इन भाषाओं का अस्तित्व ही मिट जाएगा। इसके लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ Jharkhand की शोध टीम कार्य कर रही है। सहायक प्राध्यापक रजनीकांत पांडे ने कहा है कि वे इस दिशा में पिछले 7 वर्षों से कार्यरत हैं। उनकी टीम Jharkhand के अलावे उत्तराखंड के सुदूरवर्ती इलाकों में जाकर अध्ययन कर रही है। जमशेदपुर से भुवनेश्वर और कोलकाता की सीधी फ्लाइट। जमशेदपुर शहरवासियों के लिए खुशखबरी है। भुवनेश्वर से जमशेदपुर व जमशेदपुर कोलकाता के बीच दोनों ओर से हवाई सेवा 30 अक्टूबर 2022 से शुरू होगी। कुल 9 सीटर क्षमता की कमर्शियल उड़ान छठ पर्व दिन के पावन मौके पर शुरू होगी। भुवनेश्वर जमशेदपुर और जमशेदपुर से कोलकाता के बीच दोनों ओर से फ्लाइट प्रतिदिन चलेगी। उच्च पदस्थ सूत्रों के मुताबिक भारत सरकार के केंद्रीय नागरिक उड़ान मंत्रालय व भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने इस रूट पर एयर सर्विस का licence GAEC Monarch and Deccan Aviation Private Limited को लाइसेंस देने की प्रक्रिया नियमानुसार की है।
इंटरनेट मीडिया युवाओं को लक्ष्य से भटकाते हैं। बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए आदर्श संस्कार देना आवश्यक है। जीवन में अच्छे संस्कार जिंदगी को अच्छा रूप देते हैं। बच्चों के जीवन से करियर बनाने तक अच्छे संस्कारों का होना अति आवश्यक है। यही सफल जीवन के मुख्य स्तंभ हैं। आज तकनीकी क्रांति के अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति के हाथों में स्मार्टफोन है। इंटरनेट मीडिया पर चलने वाले वीडियो व कंटेंट किशोर व युवाओं को लक्ष्य से भटकाते हैं। यहाँ पर अभिभावकों की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि वो किस प्रकार समय प्रबंधन व अनुशासन का इस्तेमाल करते हुए बच्चों द्वारा इंटरनेट मीडिया व मोबाइल के इस्तेमाल को समय सीमा बनाएं। कोर्ट कचहरी में अब सरकार के पक्ष में आ रहे फैसला, cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि अलग राज्य बनने के बाद से ही सरकार द्वारा बनाई गई कई नीतियों का मामला कोर्ट कचहरी तक पहुंचता रहा है। अदालतों में सरकार को इन नीतियों की खामियों का खामियाजा भुगतना पड़ा। इन मामलों में अदालतों के फैसले सरकार के पक्ष में नहीं आए, लेकिन वर्तमान सरकार में उच्च न्यायालय से लेकर सर्वोच्च न्यायालय में दायर मुकदमों में सरकार के पक्ष में फैसले आ रहे हैं। मुख्यमंत्री ने ये बातें गुरुवार को उनके आवास पर अभिनंदन करने पहुंचे नवनियुक्त माध्यमिक शिक्षकों को कही। 1932 khatiyan और ओबीसी आरक्षण न निगलते बन रहा न उगलते, आजसू। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 1932 का खतियान एवं ओबीसी आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाकर 27% करने का प्रस्ताव कैबिनेट से पारित कर मास्टर स्ट्रोक खेला है। हेमंत के इस मास्टर स्ट्रोक से आजसू प्रमुख सुदेश महतो को टेंशन में डाल दिया है। टेंशन इस कदर है कि पूरी आजसू पार्टी इस सवाल पर उलझन में फंस गई है। सुदेश महतो का यह टेंशन और उनकी पार्टी की उलझन गुरुवार को यहां राजगंज के प्रमंडलीय शपथ ग्रहण समारोह में साफ साफ नजर आया। सम्मेलन में पार्टी यह तय ही नहीं कर सकी कि वह खुलकर सरकार के इस फैसले के साथ खड़ी है या विरोध में। कभी पार्टी सरकार के फैसले का समर्थन करती नजर आई तो कभी इसे राजनीतिक साजिश करार दिया। Jharkhand सरकार से कलाकारों के हित में नीति बनाने की मांग। Jharkhand सरकार खिलाड़ियों के हित में काम कर रही है और कई ठोस निर्णय भी लिए हैं। यह पहल प्रशंसनीय है, लेकिन फिल्म उद्योग और कलाकार हित में कोई पहल नहीं हो रही। यह आरोप लगाते हुए धनबाद के अभिनेता अमन राठौर ने दुख प्रकट करते हुए Jharkhand सरकार से अपील किया है कि सरकार फिल्म उद्योग एवं कलाकारों के हित में भी नीति बनाए। उन्होंने कहा है कि पूर्व की भाजपा सरकार ने फिल्म नीति बनाई, लेकिन इसका लाभ Jharkhand के क्षेत्रीय कलाकारों को नहीं मिला। सिर्फ यही नहीं, पूर्व की भाजपा सरकार की फिल्म नीति से राज्य सरकार को राजस्व का नुकसान भी हुआ है।
1932 khatiyan पर नेताओं की राय, 20 वर्ष पीछे चला जाएगा Jharkhand. Jharkhand कैबिनेट में 1932 khatiyan का प्रस्ताव पारित हो गया। इसके साथ ही इसका समर्थन और विरोध दोनों ही शुरू हो गया है। कांग्रेस, भाजपा, झामुमो, जदयू, आजसू समेत तमाम राजनीतिक पार्टियों के अपने अपने तर्क और विचार हैं। कोई समर्थन में है तो कोई इसका विरोध कर रहा है। कई तो ऐसे भी हैं जो पार्टी लाइन से इतर कुछ भी बोलने को तैयार नहीं हैं। इन सब के बीच सरकार की सहयोगी कांग्रेस पार्टी के नेता खुलकर विरोध भी कर रहे हैं। बता दें, खतियान लागू से एक बार फिर से Jharkhand 20 बरस पीछे चला जाएगा, ऐसा कहना पूर्णिमा नीरज सिंह जी का है। रिम्स में फोर्थ ग्रेड की नियुक्ति परीक्षा पर रोक से हाई कोर्ट का इनकार। Jharkhand हाई कोर्ट ने रिम्स के चतुर्थ वर्गीय पदों के लिए होने वाली नियुक्ति परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। चतुर्थ वर्गीय पदों के लिए होने वाली नियुक्ति परीक्षा तय तिथि 18 सितंबर को ही होगी। अदालत ने कहा है कि याचिका के अंतिम फैसले से नियुक्तियां प्रभावित होगी। सुनवाई के दौरान अदालत ने रिम्स प्रबंधन को कड़ी फटकार लगाई। खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा है कि बाहर के जांच घरों की दुकानदारी को रिम्स बंद करे और सभी प्रकार की दवाएं व जांच की व्यवस्था को दुरुस्त किया जाए। रामगढ़ की चुटुआ नदी में आई बाढ़ से 4 वाहन बहे। Jharkhand के रामगढ़ जिले के वेस्ट बोकारो ओपी क्षेत्र अंतर्गत सीसीएल केदला बसंतपुर वासरी स्थित चुटुआ नदी में शुक्रवार की शाम अचानक बाढ़ आ गई। इससे नदी में 4 वाहन बह गए। हालांकि वाहन के चालक ने किसी तरह अपनी जान बचाई। इस हादसे में किसी अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। बुढ़ा पहाड़ पर पहली बार लैंड हुआ MI-17 helicopter. Operation octopus के जरिए बुढ़ा पहाड़ को माओवादी विहीन करने में सुरक्षा बलों को एक और कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों द्वारा बुढ़ा पहाड़ पर बनाए गए अस्थायी हेलीपैड पर पहली बार भारतीय वायुसेना का MI-17 helicopter की सकुशल लैंडिंग कराई गई। इससे सुरक्षा बलों को ऑपरेशन में मदद मिलेगी। इसके जरिए आपातकाल में सुरक्षा बलों को सामान, हथियार सहित अन्य कार्यों में इसका उपयोग किया जा सकेगा। मालूम हो कि 55 वर्ग किलोमीटर में फैले Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित नक्सलियों का सेफ जोन बुढ़ा पहाड़ को माओवादी विहीन करने के लिए गढ़वा लातेहार और छत्तीसगढ़ की पुलिस ने संयुक्त रूप से बुढ़ा पहाड़ को चारों तरफ से घेर कर ऑपरेशन ऑक्टोपस शुरू किया है। आज विश्वकर्मा पूजा को लेकर उल्लास। देवताओं के शिल्पी भगवान विश्वकर्मा की पूजा अर्चना को लेकर Jharkhand में उल्लास है। गिरिडीह जिले के बगोदर समेत आसपास के इलाकों में जोर शोर से इसकी तैयारी की जा रही है। भगवान विश्वकर्मा की पूजा को लेकर हर वर्ष की तरह इस बार भी बगोदर बस स्टैंड में मोटर कामगार यूनियन के द्वारा भव्य पंडाल बनाया गया है। इसमें भगवान विश्वकर्मा की प्रतिमा स्थापित कर पूजा अर्चना की जाएगी। आपको बता दें कि 17 सितंबर को विश्वकर्मा पूजा की जाती है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.